आज हम बनाएँगे एकदम मार्केट जैसे कुरकुरे, करारे, क्रिस्पी आलू के चिप्स। बिल्कुल फटाफट बनकर तैयार हो जाता है ये चिप्स। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, चिप्स बनाने के बाद तो मार्केट का चिप्स खाना आप भूल ही जाएँगे। मतलब ये चिप्स ऐसा है कि बनाते जाओ, खाते जाओ। बिल्कुल रोज़ की सब्ज़ी जिससे हम सब्ज़ी बनाते हैं, उसी आलू से हम चिप्स बनाने वाले हैं। रेसिपी की ख़ास बात है, ना तो आलू को उबालना है, ना ही धूप में सुखाना है। दो महीने तक आप स्टोर करके रख सकते हैं, पर ये दो महीने तो चलता ही नहीं है, जैसे ही बनते जाता है सब लोग खाते जाते हैं। ये चिप्स की ख़ास बात ये है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे निवेदन है, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने तीन आलू लिए हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, बहुत ज़्यादा छोटे नहीं हैं, तो इनको हम छील लेते हैं और नॉर्मल पानी जो हमारा नल का पानी रहता है उसमें हम इसको वॉश कर लेते हैं और अच्छे से टॉवेल से या टिश्यू पेपर से इसको पोंछ लेंगे हम, ताकि इसका जो मॉइस्चर रहता है पानी का एकदम सूख जाए और आलू हमारे ड्राई हो जाए। और आप पोंछ देंगे तो ये काले भी नहीं पड़ेंगे, हमें पानी में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप टिश्यू पेपर से या टॉवेल की सहायता से इसे पोंछ लेंगे। और मैंने यहाँ पे लिया है एक स्लाइसर, मतलब आलू चिप्स काटते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ काट के, बहुत ज़्यादा हमें मोटा नहीं करना है, हल्के हाथों से करेंगे तो ये पतले पतले एकदम निकलेंगे और धीरे धीरे काट काट लेंगे। ये देखिए बिल्कुल पतला सा कट के तैयार है। और हम इसको पानी में नहीं डालने वाले हैं, हम इसे टॉवल से ही पोंछेंगे और टिश्यू पेपर से, तो इसका जो सारा पानी, एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाएगा। और तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे पोंछ रही हूँ और आप फ़ैन चालू कर देंगे तब भी सूख जाए। आलू के जो स्लाइस है इसमें मॉइस्चर जितना कम रहेगा चिप्स उतने ही करारे और क्रिस्पी बनेंगे। इस तरह से सारे चिप्स को देखिए मैंने तैयार कर लिया है। अब मैं एक कटोरी में आधा कटोरी पानी ली हूँ, इसमें एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। ये नमक और पानी का काम हम बाद में आपको बताएँगे। अब बारी आती है चिप्स को डीप फ्राई करने की। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें हाई ही करना है और तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं तेल एकदम गर्म है और हमें एक एक करके चिप्स के टुकड़ों को डाल देना है और हमें गैस का फ्लेम हाई ही करना है, मीडियम में नहीं करना है और हाई फ्लेम में अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप मीडियम में लो फ्लेम कर देंगे तो चिप्स हमारे जो है क्रिस्पी नहीं बने। तो यहाँ पे मैंने ये जो नमक और पानी का घोल तैयार किया था उसमें हम हाफ टी स्पून डाल देंगे और बहुत सावधानी रखनी है, जैसे ही आप पानी डालेंगे आप वहाँ से दूर हो जाइए, बहुत ज़ोर से छींटे पड़ते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा एक बैच तैयार हो गया है।
चिप्स एकदम क्रिस्पी और करारे दिख रहे हैं। तो बचे हुए चिप्स को दोबारा फ्राई कर लेते हैं। गैस का फ्लेम हाई ही है और हमें हाई फ्लेम में ही फ्राई करने का है। और जब 50 परसेंट हो जाए ना, तब हमें ये नमक और पानी का जो घोल तैयार करके रखा है, हमें तब डालना है और बहुत ही सावधानी से डालना रहता है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप एक बार ये स्टाइल से बना लेंगे ना तो आपको बाहर से चिप्स लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है ये चिप्स। तो मैं आपको यहाँ पे एक बार और दिखा रही हूँ पानी डाल के। बहुत ही धीरे से डालना है साइड में। हम नीचे की तरफ़ डालेंगे ताकि अच्छे से वो चिप्स में मिल जाए और हमें एक्स्ट्रा नमक मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। चिप्स का जो ऑयल है सुपर हॉट होना चाहिए, बिल्कुल ही हाई फ्लेम में हमें फ्राई करना है, जिससे चिप्स हमारे डाले जो उसका मॉइस्चर तुरंत ख़त्म हो जाए और चिप्स क्रिस्पी बन जाए, करारापन आ जाए। तो बहुत ज़रूरी ये पॉइंट है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा चिप्स बनकर तैयार है और क्रिस्पीपन बहुत ज़्यादा है इसमें। तो आप भी एक बार ज़रूर बनाएँ। तो आप देख सकते हैं कितना ही शानदार दिख रहा है। बिल्कुल भी हमारे चिप्स लाल नहीं हुए हैं, एक जैसे कलर है। तो अगर मेरी रेसिपी है अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिए। आप अपने अनुभव शेयर कर सकते हैं मेरे साथ और अगर मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये चिप्स बनाइए अपने घर में, पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है, इंस्टेंट चिप्स है और आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, है ना कितना आसान, मस्ट ट्राई कीजिए और प्यारे प्यारे कमेंट करके मुझे बताइए कि आपके चिप्स कैसे बने थे। तो तब तक के लिए नमस्कार।